हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप लोग भी अपने लिए नियर स्टॉक एंड्रॉयड वाला smartphone लेने के लिए सोच रहे हो पंद्रह हज़ार रुपये से कम के प्राइस में, जिसमें गेमिंग के लिए एक अच्छा प्रोसेसर और फोटोग्राफी के लिए एक अच्छा कैमरा सेटअप भी हो, तो आज के टॉप थ्री smartphone का वीडियो सही में आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर आप लोग भी नियर स्टॉक एंड्रॉयड के साथ साथ कोई ऐसा smartphone लेने के लिए सोच रहे हो जो फ्यूचर में भी काफ़ी काम आए, मतलब 5G नेटवर्क का सपोर्ट भी देखने को मिल जाए, तो थर्ड नंबर पे आता है मोटो का जी फिफ्टी वन फाइव जी। मोटो के जी फिफ्टी वन फाइव जी को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। मोटो के जी फिफ्टी वन फाइव जी का एक सबसे बड़ा एडवांटेज है इसका नियर स्टॉक एंड्रॉयड, एक क्लीन यूआई देखने को मिलती है फ़ोन में, कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता, सिर्फ इसी वजह से फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बन जाता है। एक अच्छी यूआई के साथ साथ मोटो के जी फिफ्टी वन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 480 प्लस का एक 5G प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि पंद्रह हज़ार रुपये के प्राइस को देखते हुए आप लोगों को काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो 6.8 इंच की full H D plus punch hole वाली I P S display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो कैमरे के मामले में यह smartphone बेस्ट है, क्योंकि बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, जिसमें एट एक्स डिजिटल जूम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वही सेल्फी के लिए 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो 5000 थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 20 वाट के रैपिड चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और सिक्योरिटी फीचर के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है मोटो के जी फिफ्टी वन फाइव जी में। स्टॉक एंड्रॉयड के साथ साथ एमोलेड डिस्प्ले वाला smartphone लेने के लिए सोच रहे, खासकर सिक्स जी बी रैम के साथ, प्राइस हो पंद्रह हजार रुपये से कम, तो सेकंड नंबर पे आता है मोटो का जी थर्टी वन। मोटो के जी थर्टी वन को चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं, जो कि पंद्रह हजार रुपये से कम के प्राइस में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज भी देखने को मिल जाता है। मोटो के जी थर्टी वन में भी नियर स्टॉक एंड्रॉयड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो पंद्रह हजार रुपये से कम के प्राइस में मोटो के जी थर्टी वन में 6.4 इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 60 हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, जिसमें 8x डिजिटल जूम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे 8 प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वही सेल्फी के लिए 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। गेमिंग परफॉर्मेंस में अगर नजर डाली जाए तो मोटो के जी थर्टी वन में मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी फाइव का एक गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है मोटो के जी थर्टी वन में। नियर स्टॉक एंड्रॉयड के साथ साथ अगर आप लोग भी कोई one of the best smartphone लेने के लिए सोच रहे हो जिसमें गेमिंग के लिए अच्छा प्रोसेसर हो, फोटोग्राफी के लिए अच्छा कैमरा सेटअप हो, बिग बैटरी का सपोर्ट देखने को मिल जाए, तो फर्स्ट नंबर पे आता है मोटो का जी फोर्टी। मोटो के जी फोर्टी को चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। मोटो के जी फोर्टी का एक सबसे बड़ा एडवांटेज है कि आप लोगों को नियर स्टॉक एंड्रॉयड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरे सबसे बड़े एडवांटेज की अगर बात करी जाए तो पंद्रह हजार रुपये से कम के प्राइस में सिर्फ यही एक ऐसा स्मार्टफोन जिसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G का एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एक अच्छे प्रोसेसर के साथ साथ 6.8 इंच की full H D plus punch hole वाली आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। गेमिंग के अच्छे एक्सपीरियंस के लिए डिस्प्ले में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो कैमरे के मामले में यह स्मार्टफोन बेस्ट है अपने प्राइस को देखते हुए, क्योंकि बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 64 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वही सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि इस प्राइस रेंज में आप लोगों को एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर के साथ साथ फ्रंट और बैक दोनों में काफी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो बैटरी के मामले में यह स्मार्टफोन बेस्ट है, क्योंकि सिक्स थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 20 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और सिक्योरिटी फीचर के लिए बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है मोटो के जी फोर्टी में।